हाँ, किसानों से मैं कहना चाहूँगा कि ये खेती वो करें, ठीक है, शुरुआत में वो थोड़े पैमाने पर करें, क्योंकि इसमें खर्चा लग रहा है। सवा दो बीघे में लगभग मेरा छः लाख रुपए खर्च हो गया है।
साथियों नमस्कार, मैं रामकृष्ण पांडे और आप देख रहे हैं R india news. साथियों हम खड़े हैं अयोध्या जिले के बीकापुर तहसील में और बीकापुर तहसील का ये तारुन ब्लॉक है, पुरुषोत्तमपुर गांव है और आपको दिखाना चाहेंगे जिस तरीके से हरे हरे जालियां लगाकर बैरिकेटिंग की गई, आप देखकर अंदाजा लगा सकते होंगे कि कितनी बेहतरीन तरीके से खेती की गई। हम आपको दिखाने क्या ले आए हैं कि ड्रैगन फ्रूट है क्या और कैसे उगाया जाता है, इसकी उगाने के तरीका क्या है, किस तरीके से कितना बड़ा पेड़ होता है और फल कैसे लगता है, इन सारी चीज़ों पर हम चर्चा करेंगे। पहले तो हम आपको दिखाएंगे कि किन तरीकों से क्यारियों से लैस किया गया। आप देखेंगे सिंचाई की क्या व्यवस्था, आप देखेंगे ये पतली पतली पाइपें लगाई गई हैं। ये कह सकते हैं कि ये टपका विधि है। ये जो टपका विधि कहीं ना कहीं सरकार ने सब्सिडी भी देता है इसको लगाने के लिए, लेकिन हम आपको दिखाने जो लाए हैं चर्चा हम उस पर करेंगे। ये देखिए, ये ड्रैगन फ्रूट है, अभी हरा हरा आपको दिख रहा और जिस तरीके से लच्छा लच्छेदार कांटे सहित ये अगल बगल लटके हुए हैं, कैसे कितनी बेहतरीन तरीके से क्यारी लगाई। हम कैमरामैन से दिखाना चाहेंगे कि एक एक पेड़ का जो अंतराल है, जो लगाने का तरीका है, आप देखेंगे कोई पेड़ आप चाहे तिरछे खड़े होंगे, चाहे आप सीधे खड़े होंगे, चाहे बीचों बीच खड़े होंगे, हर पेड़ की एक लाइनिंग है, उसी लाइनिंग में सारे पेड़ लगाए गए हैं। लेकिन लगाने के तरीकों में और इसको बचाने के जो तरीके हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पहले तो ये ज़मीन में लगाया गया, उसके बाद किनारे किनारे पाइप लगाई गई, इसकी क्यारी बनाई गई, उसके बीच में एक पिलर डाला गया और पिलर ये सीमेंटेड है, इसके अंदर डाल के इसके सहारे सब जितनी इसकी शाखाएं निकली वो इसमें बांधी गई। बांधने के बाद ऊपर ये टायर लगाया गया है। इसी टायर में अंदर एक लोहा है, मैं दिखाना चाहूँगा कि अंदर लोहे को चार भागों में टायर है, अंदर लोहा है। लोहे के सहारे इनकी जितनी पंखुड़ियां हैं या ये कह सकते हैं जिसकी शाखाएं हैं सब इधर उधर बिखेरी गई हैं। इसको दिखाए और आपको बता दें ये ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, चाइना में, ऑस्ट्रिया में और बहुत सारे देश हैं जो इसको उगाते हैं। ये मधुमेह में भी बहुत फ़ायदेमंद है। यहाँ से दिखाइए बीचों बीच से एक एक पेड़ की जो क्यारियाँ जिस तरीके से बनाई, मतलब ये कह सकते हैं कि हर क्यारी को समान इसका अंतराल है। मतलब ये कह सकते हैं कि जो अंतराल है, जो मानक है उसका और जिस मानक में ये लग सकता है वो सारे मानकों का ख्याल रखा गया है। सिंचाई की सारी व्यवस्था जो है इन टपका विधि की पाइपों के द्वारा ही किया गया है, आप देख सकते हैं। लेकिन फल अभी नहीं लगा है। पता चला है कि एक बार ये पेड़ फल दे चुके हैं, फल लगेगा, थोड़ी सी गर्माहट होगी तो फल आना इसमें शुरू होगा, लेकिन अभी फल इसमें है नहीं। आप भी इसका इसको लगा सकते हैं, लेकिन सुरक्षा की दृष्टि से सारी चीज़ें आपको करनी पड़ती हैं। और ये जब आप लगाएँगे तो आपको इस पे पूरी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि साफ सफाई रहेगी तो पेड़ में कहते हैं फंगस कम लगते हैं, कीटाणु कम लगते हैं। अभी सर्दियों में कहते हैं फंगस के ज़्यादा लगने की संभावना रहती है। हम देखेंगे यहाँ किसान जो है वो कहीं ना कहीं फंगस से बचने के लिए ये दवा डाल रहे हैं कि पेड़ की सुरक्षा, क्योंकि अभी सर्दी का समय है और सर्दी में पाले से बचाने के लिए भी ज़रूरत है और गर्मी में कुछ खासा बचाना पड़ता है इनको। देखेंगे तमाम लोग सब्जियां उगाते हैं, तमाम लोग केले की खेती करते हैं, लेकिन उससे हटकर कुछ हुआ है, क्योंकि ये जो आपको दिखा रहे हैं दो चार जिलों में कहीं एक आध व्यक्ति कोई एक प्रगतिशील किसान करता हुआ मिलेगा। हम जुड़ेंगे यहाँ के जो प्रगतिशील किसान हैं उनसे जानेंगे कि अभी तक इन्वेस्टमेंट में उन्होंने कितना खर्च किया यहाँ कि और अभी तक कितना लाभ कमाया है और कितना लाभ होने की संभावना है। आज खड़े हैं आदरणीय पांडे जी, हम इनसे जानेंगे कि इसमें खर्चा कितना आता है और रख रखाव में सुरक्षा की दृष्टि से कितना खर्चा आता है और किस तरीके से करते हैं, फल कहाँ से कैसे प्राप्त होता है और कैसे मार्केट मिल पाती है उसको बेचने के लिए। और उसके साथ साथ हम ये जानना चाहेंगे कि किसानों को अदर कोई किसान अगर करना चाहे तो वो कैसे करेगा, क्योंकि ये जो प्रजाति है कहीं ना कहीं बहुत दूर से लानी पड़ती है, यहाँ लोकल में नहीं मिल पाती। तो और मैं ये जानना चाहूँगा कि सर ये कहाँ से सूझा आपके मन में कि ड्रैगन फ्रूट लगाया जाए, क्योंकि बड़ी कॉस्टली खेती है ये।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप आए हमारे इस फार्म पर। देखिए ये अ, मैं शिक्षक हूँ एक इंटर कॉलेज में।
पहली बात तो मैं आपको भी बहुत बहुत बधाई दूंगा कि इतना समय वहाँ देने के बाद इतनी बड़ी पारिश्रमिक खेती है ये, और करने के बाद ये आपने किया है तो कहीं ना कहीं ये लाजवाब है।
जी। जी जी जी। मैं शिक्षक हूँ, एक इंटर कॉलेज में हिंदी प्रवक्ता हूँ। तो चूँकि रह के घर पे रहने लगा तो हमने सोचा कि खेती में कुछ किया जाए, क्योंकि हमारे यहाँ खेती जितनी है सब पैसे पे दे दी गई है, मजदूर संकट ज़बरदस्त है। तो यही सवा दो बीघे में हम सोचे कि कुछ इसमें लगाएं, शुरुआत करें। तो मोबाइल के ज़माने में, दौर में गूगल पर सर्च करते करते मुझे ये खेती ऐसे मिली, तो मन में उत्कंठा व्याप्त हुई। हमने सोचा कि भाई इसको किया जाए, कुछ बेहतर किया जाए।
कुछ बेहतर करके दिया जाए।
तो काफ़ी सर्च करते करते मुझे ये खेती गुजरात में मिली। गुजरात में तमाम किसान कर रहे हैं, बहुत व्यापक रूप में कर रहे हैं, पैमाने पर कर रहे हैं। तो वहाँ से भी हमने बातचीत हमारी हुई और वहाँ मैं जाने के लिए तैयार भी हुआ। तो हम गए, पता लगा यहीं बाराबंकी में एक किसान है गया प्रसाद मौर्य जी, वो विगत पाँच सालों से ये खेती कर रहे हैं।
जी जी।
तो मैं पहुँच गया उनके पास और उन्होंने पूरा सम्मान दिया और इस खेती के बारे में विधिवत हमको बताया और उन्होंने कहा आप करिए, मैं आपकी मदद करता रहूँगा।
सर एक चीज़ जानना चाहेंगे कि जैसे आप देखेंगे इस पेड़ के साथ साथ इसमें दवाइयों को लेके और जिस तरीके से रख रखाव, एक पेड़ जैसे यहाँ तक से यहाँ तक हम ये अंदाज़ा लगाना चाहेंगे कि एक पेड़ का जो रेशियो है उसकी कॉस्ट क्या आ जाएगी?
देखिए <coughs> आपको उसके लिए पोल बनवाना है।
जी।
पोल ये सात फीट का है।
जी जी।
एक पोल बनवाने में ढाई से तीन सौ रुपये खर्च आएँगे।
जी जी।
इसके बाद लोहे की रिंग लगी है।
जी जी।
ये रिंग देख रहे हैं लोहे की लगी है।
जी जी जी।
ये रिंग जो है करीब ये भी जो है सत्तर अस्सी रुपये का पड़ा है।
जी जी।
इसके बाद टायर पच्चीस से तीस रुपए का टायर है।
जी। जी जी।
तो इस ये तो ये हुआ। अब सिंचाई के लिए आपको ड्रिप इरिगेशन की व्यवस्था करनी है, क्योंकि इसको पानी बहुत कम चाहिए।
मात्रा सिर्फ़ सीलन रहे, पानी इसके जड़ में भरे ना।
हाँ पा, हाँ पानी इसका दुश्मन है। अगर पानी इसमें भर गया तो निश्चित रूप से ये सूख जाएगा।
तो किसानों से कहना चाहूँगा कि अगर आप खेती कर रहे हैं तो इस बात को पूरी तरह और अच्छी तरीके से सुने।
तो हाँ टपक विधि वाली सिंचाई की व्यवस्था करनी होगी, नहीं तो फिर आप इसको झेल नहीं पाएँगे, ख़त्म हो जाएगा।
अच्छा, जैसे तमाम बीमारियाँ हैं पौधों के लिए, उसको बचाने के लिए कैसे बचाते हैं?
हम्म।
तमाम फंगस हैं, तमाम कीड़े हैं।
देखिए एक चीज़ जो आपने अभी कहा फंगस, इसका मुख्य रोग फंगस है।
जी।
फंगस ही इसमें ज़्यादा लगते हैं। तो आप देखते रहिए और जब आपको ऐसी कोई दिक्कत दिखे, तमाम फंगिसाइड हैं, ला के डालिए, और नहीं तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, उधर हमने बना के रखा है अपने विधि से, वहाँ ड्रम है हमारे पास।
हम देखना हम देखना चाहेंगे।
हाँ वहाँ वहाँ देखिए, वो भी हमने उसमें डिकम्पोजर और गुड़ को हमने डाला है। ये हाँ हाँ ये खाने वाला गुड़,
अच्छा, गुड़ और डिकम्पोजर, ये गुड़ जो खाने वाला है तो अ, कुछ बनता है क्या उससे?
उससे उसमें बैक्टीरिया तैयार होती हैं, वही बैक्टीरिया आप डाल दीजिए तो वो फिर जो है फंगस नहीं लगने देते हैं। और तमाम फंगिसाइड आती है, जब कभी ऐसी स्थिति आ जाती है तो फिर बाहर से जय जय वाली जो तमाम है, बायो वाली
अच्छा, इसका हम एक चीज़ और जानना चाहेंगे, फल ये लगते कहाँ हैं?
फल फल इस इन्हीं कांटों में लगते हैं, इस इन्हीं इन्हीं कांटों में।
ये जो कांटे आप देख रहे हैं, इन्हीं कांटों में जैसे ये आप देख रहे हैं एक तना टाइप का निकल रहा है।
हाँ हाँ हाँ। ये ये नहीं, ये तो ये तो निकल रहा, कोपले निकल रही नहीं, जैसे ये निकली है।
अच्छा, कोपले हैं। जी जी जी।
हाँ तो ये भी लटकेगी, इसी कांटे में निकलता है।
तो फल इसी कांटे में आएगा। अभी तक लगभग कुछ फल आए आपके इसमें?
हाँ करीब हम आठ दस कुंटल फल बेच चुके हैं। हाँ पीछा हाँ हाँ।
अच्छा, आठ दस कुंतल फल। अच्छा, क्या, क्या रेट में लगभग
चार सौ रुपये, साढ़े चार सौ रुपये किलो।
किलो?
हाँ हाँ।
मतलब लाभ है लेकिन परिश्रम के साथ साथ।
हाँ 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 परिश्रम है देख रेख है, सबसे बड़ी बात यह है कि एक बार लगाने के बाद ये पौधे 25 से 30 साल चलने वाले हैं।
ये बड़ी बात है कि एक बार आप लगाएँगे और रख रखाव अगर आपका अच्छा है, बढ़िया से आप इसकी देखभाल कर रहे हैं, तो 25 सालों तक आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं। 25 साल फिर और कुछ करने की ज़रूरत आपको नहीं, सिर्फ़ रख रखाव आप करते जाइए।
हाँ, देख रेख करते रहिए, कोई बीमारी न लगने पावे और बाकी इनको पोषण के रूप में आप हम तो गोबर की खाद देते हैं, ऑर्गेनिक ढंग से पैदा कर रहे हैं।
क्या बात है! ऑर्गेनिक ढंग से ये कहिए कि आप ये कहिए कि बीमारियों को भगाने वाला पौधा है।
हाँ, रसायन इसमें एक एक हाँ, हाँ, निश्चित रूप से।
अच्छा, जैसे किन-किन चीज़ों में ये और ये यूज़ होता है, आपको कोई जानकारी हो कि जैसे लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं, तमाम डायबिटीज़ के लिए भी लोग कहते हैं कि ये फ़ायदेमंद है।
हाँ, जानकारी है। नहीं, नहीं। हाँ, ये डायबिटीज़ में जैसा आपने बताया, ये अ, इसके बाद इसमें हृदय रोग में है। शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम ये मेंटेन रखता है और इम्यूनिटी सिस्टम अगर जिसका मेंटेन है तो उसको रोग हो ही नहीं सकती।
रोग हो ही नहीं सकती।
हाँ, रोग हो ही नहीं सकती।
तो लाभप्रद है।
कैंसर में भी लाभप्रद है।
आप ये राष्ट्र क्या नाम प्रधानमंत्री जी ने इसको कमल फल कहा है।
हाँ। हाँ, कमलम।
कमलम कमलम फल कहा है।
हाँ, इसका इसको कमलम नाम दिया है उन्होंने।
कम तो उन्होंने चाइना के ड्रैगन ड्रैगन फ्रूट को का नाम जो दिया वो चाइना का है, लेकिन आप भारत में एक नया नाम मिला जैसे कमलम, आप उस कमलम के नाम से भी इसे जान सकते हैं।
असल में देखने में देखने में ये कमलम जैसा लगता है, दिखता है कमल फूल। अभी हमारे पास फ़ोटो है, मैं आपको दूँगा। तमाम।
तो जैसे एक चीज़ और जानना चाहेंगे, यहाँ किसानों के बारे में कैसे कहना चाहेंगे? जैसे तमाम लोग रोना रोते हैं कि मेरे पास रोज़गार नहीं है। आप एक शिक्षक होने के साथ-साथ इतनी बड़ी खेती मैं दिखाना चाहूँगा कि इतनी बड़ी खेती आपने तैयार की और एक ऐसी पौध यहाँ खड़ी कर दी है कि यहाँ बैठे हुए कृषि विज्ञान से लेके यहाँ तक लोग इसके बारे में लगाने के और उपजाने के बारे में सोचते हैं, लेकिन आपने ये खड़ी की, दोनों एक साथ कैसे मैनेज कर पाते हैं?
अब देखिए ऐसा है कि आदमी अगर सोच ले तो क्या नहीं कर सकता है। मैंने सामंजस्य बना के कि चूँकि मैं अपने पद के अनुरूप दायित्व का निर्वहन भी करता रहूँगा और उसके बाद सुबह शाम इसकी भी देखभाल करता रहूँगा।
ये बड़ी बात है।
अभी आप लोग आए होंगे तो देखे होंगे कि इसमें मैं दवा की छिड़काव करा रहा था, कोई फंगस की दवा पड़ रही थी।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो मैं व्यवस्था बना के सुबह एक बार राउंड लगा लेता हूँ, देखकर विद्यालय भी जाता हूँ, वहाँ भी निर्वहन अपने दायित्व का करता हूँ और आकर इसको भी देखता हूँ, सामंजस्य बना के चल रहा हूँ। किसानों से मैं ये चाहूँगा कि ये खेती करने लायक है, किसान हाँ करें खेती।
खेती करें। कुछ संदेश दीजिए आप।
हाँ, किसानों से मैं कहना चाहूँगा कि ये खेती वो करें, ठीक है, शुरुआत में वो थोड़े पैमाने पर करें, क्योंकि इसमें खर्चा लग रहा है। सवा दो बीघे में लगभग मेरा छः लाख रुपए खर्च हो गया है।
खर्चीली खेती है।
खर्चीली खेती है, लेकिन एक बार लगेगी, इसके बाद देख रेख करते रहिए। हज़ार पाँच सौ की कभी दवा पड़ जाएगी, कभी कुछ पड़ जाएगा। गोबर जो वाकई किसान है उसके पास जानवर होंगे तो गोबर भी होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
गोबर की खाद के अलावा कोई खाद मैं इसमें डालता नहीं हूँ। कायदे से गोबर बना लीजिए उसको, वो बढ़िया खाद बन जाए उसी को डालिए और बाकी देख रेख करते रहिए।
अच्छा, मार्केट जैसे अ, देखते हैं कि महँगा फल भी है, तो यहाँ आम जनता के लिए थोड़ा कम अ, बिकता होगा।
हम्म। हाँ, महँगा होने के हाँ।
महँगा होने के नाते मार्केट इसको एक बढ़िया मार्केट चाहिए जहाँ लोगों की म अच्छे लोगों तक पहुँच पाए ये।
हाँ, हाँ, ये तो सही है।
कैसे अ, मैनेज करते हैं?
अब देखिए अभी तो हम लखनऊ मंडी में इसको ले गए हैं, फैज़ाबाद मंडी ले गए थे लेकिन वहाँ हमारी बात बनी नहीं।
जी।
अच्छा लोग जानते भी नहीं हैं इसके बारे में।
एक बार देखेंगे तो सोचेंगे कि है क्या ये?
हाँ, है क्या है लेकिन लखनऊ मंडी वगैरह में जो कि थाईलैंड से, वियतनाम से, गुजरात से सब आ रहे हैं वहाँ सब। तो धीरे-धीरे वहाँ लोग बखूबी जान गए जो मंडी वाले हैं, आढ़ती वो लोग जान गए हैं तो वो ले ले लेते हैं। तो मैं इकट्ठे ले जाकर जैसे-जैसे तैयार होता है तैसे-तैसे अपनी गाड़ी से पहुँचा देता हूँ। हालाँकि ले आना, ले जाना ये महँगा है, किंतु इसको कहीं न कहीं तो हमको बेचना है।
भई इतने बड़े पैमाने पे पैदा करेंगे तो बेचने की मार्केट चाहिए।
हाँ। अच्छा ये अगर और भी किसान लोग करेंगे, तो निश्चित रूप से यहाँ भी जो है बिकेगा।
तो साथियों ये रही जानकारी अ, आदरणीय पांडे जी से और ये ड्रैगन फ्रूट या कमलम फ्रूट आप एक कमलम फल कह सकते हैं। ये सारी चीज़ों की जानकारी हुई। पहली बात तो मैं जानकारी देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद ज्ञापित करूँगा और दिखाना चाहूँगा कि जिस तरीके से ये पैदा किया जा रहा है या जिस तरीके से लगाया जा रहा है, आप भी लगाएँ। और ये देखिए, मैं दिखाना चाहूँगा कि गुड़ से कैसे अ, कीटाणुओं को भगाया जा सकता है। गुड़ के साथ कुछ और चीज़ें मिलाई जाती हैं, उ उन्हीं को मिला के फंगस को दूर किया जाता है। एक बेहतर आविष्कार हुआ है और क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको मार्केट में नकली मिल जाती हैं दवाओं के रूप में, लेकिन ये कुछ नकली नहीं होगा। मैं दिखाना चाहूँगा कि जिस तरीके से गुड़ है सर ये
इसमें गुड़ पड़ा है 1 किलो और डीकम्पोज़र वो ₹25 की एक डिब्बी आती है उसे डाल दीजिए।
पच उसी को डाल दिया गया है। अब ये फंगस भगाने अ, भगाने के लिए पूर्ण रूप से दवा तैयार है। इसी का छिड़काव होगा और जितने फंगस हैं वो दूर हो जाएँगे। मैंने आपको वो सारी चीज़ें ड्रैगन फ्रूट या कमलम फल की दिखाई। R india news में बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो के लिए हम किसी नए तलाश में निकलेंगे और आपको दिखाएँगे कोई और अच्छी खेती। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
प्लीज़ जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए।